नमस्कार साथियों, NewsClick में हम आपका स्वागत करते हैं। Reporters Without Borders ने Press Freedom Index की 2022 की रिपोर्ट प्रकाशित की है, जिसके मुताबिक भारत 180 देशों के बीच 150वें पायदान पर है। यह अब तक की सबसे निचली रैंकिंग है मीडिया के आज़ादी के मामले में, और यह उस देश का हाल है जो आबादी के मामले में दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा देश है और सबसे बड़ा अपने आप को लोकतंत्र कहता है। वहां पर मीडिया का यह हाल है। तो इस पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं हमारे सहयोगी Aunindyo Chakravarty, और इनके बारे में एक परिचय मैं और दे देता हूं कि ये बहुत लंबे समय तक NDTV, जो देश का प्रतिष्ठित न्यूज चैनल है, उसके प्रबंधन में सबसे ऊंचे पद पर रह चुके हैं, तो इसकी बारीकियों को जानते होंगे। तो सर, आपसे पहला सवाल यही है कि आप इस रिपोर्ट को आपने थोड़ा पढ़ा भी होगा, आप बताइए कि इस समय क्या हमारे न्यूज रूम में, मीडिया में क्या बदल रहा है कि 180 देशों के बीच 150वां पायदान मिलने का मतलब तो यह लगता है कि मीडिया का कारोबार नहीं हो रहा है, कुछ दूसरा कारोबार हो रहा है।
देखिए अजय, सबसे पहली बात तो ये है कि ऐसे सारे जो रिपोर्ट है इनको हमें थोड़ा सा जिसको पिंच ऑफ सॉल्ट कहते हैं अंग्रेजी में, मतलब थोड़ा सा इसको आप मानिए, लेकिन एक चीज़ भी याद रखिएगा कि इसमें इसमें हमसे भारत से ऊपर बहुत सारे ऐसे देश हैं, जैसे यूएई है, और आप देख लीजिए, आप अभी यूक्रेन देख लीजिए, वो भी होगा आपको दिखेगा, ये हम इथियोपिया, हाँ, ये सारे हमसे ऊपर हैं।
इथोपिया है, नाइजीरिया है।
जहाँ पर मुझे बिल्कुल नहीं, मैं बिल्कुल मानने को तैयार नहीं हूँ कि वहाँ पे कोई press freedom है। लेकिन दो अलग अलग चीज़ है। एक है कि क्या हमारा रैंक जो Reporters Without Borders कह रहा है वो है, या दूसरा क्या है हमारा रैंक घटा है। अब Reporters Without Borders के की बात हमें सुनने की ज़रूरत नहीं है, हमें खुद पता है कि किस तरीके से हमारे देश में अगर सत्ता विरोधी रिपोर्ट किया जाए तो क्या हाल होता है, किसी का भी क्या हो रहा है आज। और मैं सत्ता में सिर्फ सरकार नहीं ले रहा हूँ और मैं सिर्फ केंद्र सरकार नहीं ले रहा हूँ। आप देखिए कि बहुत सारे जो जहाँ पर बीजेपी की सरकार भी नहीं है वहाँ पर भी जर्नलिस्टों को दबाया जाता है और उनको जेल भेजा जाता है, कुछ भी वो सवाल करे तो ये हो रहा है, बहुत सारे राज्यों में भी हो रहा है। और दूसरी बात ये है, सत्ताधारी सिर्फ राजनीति में जो है वो नहीं है, जो पूंजीधारी हैं, जो पूंजीपति है, जिनके पास पैसा है वो भी सत्ताधारी है, ये भी हमें याद रखना चाहिए। और आप देखिए किस तरीके से जब भी कोई रिपोर्ट हमारे देश में किसी कॉरपोरेट पे का किया जाता है कि इस कॉरपोरेट के बिजनेस में धांधली हुई है, तुरंत रिपोर्टर पे मानहानि का मुकदमा 500, 600, 1000, 2000 रुपए की नहीं, दो सौ, चार सौ, पाँच सौ करोड़ का लगा दिया जाता है। तो एक जिसको कहा जाता है चिलिंग इफ़ेक्ट, चिलिंग इफ़ेक्ट का मतलब है कि एक आदमी अगर केस में फंस गया तो बाकी कहते हैं कि भैया ज़रूरत नहीं है, क्या ज़रूरत है। एक आदमी या एक जर्नलिस्ट अगर कहीं पे जेल पहुँच गया सरकार पे सवाल पहुँच पूछने के लिए, तो बाकी कहते हैं छोड़ दो। और इसमें मार पिटाई, मर्डर वर्डर दूर की बात है, वो हमेशा होती थी। दूसरी बात यह है कि हमें एक और चीज़ मानना पड़ेगा कि हमारे देश में जो press freedom है वो न्यूज़पेपर में था, लेकिन आप याद रखिएगा कि नब्बे के दशक तक हमारे देश में टेलीविज़न और रेडियो सिर्फ सरकार करती थी और कोई नहीं। तो टीवी आप पैदा नहीं होंगे उस टाइम पे, अगर आप दूरदर्शन ऑन करते तो दूरदर्शन के न्यूज़ में वही होता था कि राजीव गांधी जी गए वहाँ पे और वहाँ से यहाँ आए, प्लेन के शॉट, राजीव गांधी जी उतर रहे हैं कहीं पे, वो किसी आ, कहीं पे वो आदिवासियों का कुछ पहन के किसी के साथ फोक डांस कर रहे हैं। यही हमारे देश में न्यूज़ होता था, याद रखिए, थोड़ा सा इंटरनेशनल। नब्बे के दशक में ये बदला और एक आप कह सकते हैं ओपननेस सामने आया था, जो लगा था कि भारत में press freedom टेलीविजन और मीडिया में हो रहा है, लेकिन वो बहुत जल्द खत्म हो गया क्योंकि कॉरपोरेट कंट्रोल, सरकारी कंट्रोल बहुत जल्दी उसमें आ गया। तो मैं ये रैंकिंग को मैं नहीं मानता हूं, क्योंकि मैं मानता हूं कि हमारे देश में जो press freedom है उससे कुछ ज़्यादा बाहर के देशों में नहीं है, ये मैं खुद मानता हूं। हमारे देश में बुरा हुआ है, एक टाइम में हमारा बहुत फ्रीडम था, अब बहुत खराब हो चुका है।
आपने बहुत बड़ी बात कही कि जिस तरह से हमारे देश का हाल है उससे बहुत बुरा दूसरे देशों का हाल है, तो थोड़ा सा आप इसको भी उदाहरणों के साथ बताएं, इस समय क्या चल रहा है दूसरे देश में।
आप देखिए कि सबसे बड़ी बात है कि आप अगर मैं ब्रॉडली लेफ्ट विंग वामपंथी और दक्षिणपंथी राइट विंग के चैनल या नेटवर्क या वेबसाइट को बांट दूं, हाँ, कोई यूट्यूब चैनल भी आप देख लीजिए, तो जो दक्षिणपंथी या राइट विंग व्यू को सपोर्ट करते हैं, और राइट विंग व्यू मैं ये कह रहा हूँ कि ज़्यादातर होता है कि फ्री मार्केट के लिए करते हैं, कैपिटलिज्म के साथ होते हैं, आ, वो चाहते हैं कि हमारा देश हमारे लिए हो। वो सिर्फ मैं इधर की बात नहीं कर रहा हूँ, पूरी दुनिया की बात कर रहा हूँ मैं। और एक तरीके का राइट विंग में बहुत सारा कंजर्वेटिज्म होता है, वो कोई भी चेंज के खिलाफ होते हैं राइट विंग।
संरक्षणवादी।
ऐसे हाँ, ऐसे टाइप के जो चैनल हैं, न्यूज़पेपर है, वेबसाइट है, यूट्यूब चैनल है, उनको बहुत पैसा मिलता है, उनको बहुत एडवर्टाइजिंग मिलता है, उनके शोज़ को यूट्यूब प्रमोट करता है।
आप newsclick की देख लीजिए, newsclick का, newsclick के शोज का रीच कितना है। newsclick का शो जब आप लोड करते, अपलोड करते यूट्यूब पे, कितने लोग जो सब्सक्राइबर है उनको नोटिफिकेशन भी मिलता है। आप अपने एक्सपीरियंस से देख लीजिए, ठीक है। जबकि उन्होंने बेल आइकन दबा रखा है, उन्होंने ये भी कह रहे कि ये शो आए तो हमें नोटिफिकेशन मिलना चाहिए, नहीं मिलता है, ठीक है। तो ये एक सिस्टमैटिक चीज है। press freedom हम बात कर सकते हैं, लेकिन लोगों के दिमाग में जिस तरीके से चीज़ें डाली जाती हैं उसमें किसी को मारने पीटने की ज़रूरत नहीं है। चार लोगों को आप नौकरी से निकाल दीजिए, उसी से हो जाएगा। चार लोगों का प्रमोशन मत कीजिए, बस उसी से हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो चीज़ है ये पूरे दुनिया में फैला है, सिर्फ भारत में नहीं। मैं आपको एक उदाहरण देता हूं कि मैं यूक्रेन रशिया के जो रशिया ने जो यूक्रेन में इन्वेड किया है, युद्ध चल रहा है, उसका news, उसके news के लिए मैं न्यूयॉर्क टाइम्स पढ़ता हूँ, क्योंकि एक टाइम पे न्यूयॉर्क टाइम्स ने मुझे लगता है पचास उनचास रुपये में सब्सक्रिप्शन दिया था, तो मेरा एक साल तक वो चल रहा है अभी, अगले साल देखूंगा लेना या नहीं। न्यूयॉर्क टाइम्स का जो व्यू है वो नेटो और सरकारी व्यू है। वो कभी भी कुछ नहीं न्यूयॉर्क टाइम्स में आपको इस टाइम पे मिलेगा जो कभी भी नेटो या यूएस या जेलेंस्की या यूक्रेन को क्वेश्चन करता हुआ व्यू है, कभी भी नहीं मिलेगा। आप देखिए कि जब गल्फ वॉर हुआ था 2000, जब 2001 में 9/11 के बाद अफगानिस्तान पे अटैक हुआ था, यूएस ने इन्वेड किया था, उस टाइम पे एम्बेडेड जर्नलिज्म एक चीज सामने आया था। जर्नलिस्ट जो था वो टैंक के साथ निकलते थे या आर्मी के साथ निकलते थे। अब उनका व्यू आप सोच लीजिए किस तरीके से किसी और से बदलेगा। जब बाद में बहुत चीजें निकल के आई थी, चाहे बागराम बेस में क्या हो रहा था या ग्वांटानामो बे में क्या हो रहा था, इन चीजों की बात है, वो जर्नलिस्ट के थ्रू नहीं आई थी, वो लीक हुआ तब जर्नलिस्ट ने निकाला, जब सीआईए के लोगों ने लीक कर दिया तब निकला। तो जर्नलिज्म बहुत सालों से, जब से फाइनेंस कैपिटल का राइज हुआ है, जर्नलिज्म एक तरीके से आप कह सकते हैं मोर और लेस मेन स्ट्रीम में डेड है, खत्म हो चुका है, इसमें कोई नई बात नहीं है। भारत का भारत का इंटरनल जो वो है बहुत खराब हुआ है, ये सही है, और इसमें सरकार और जो कॉर्पोरेट ओनर है वो दाई है।
आपने ये बात बहुत कही कि यूट्यूब के जरिए जो जायज सूचनाएं होती हैं उनकी रीच कम कर दी जाती है। बहुत सारे लोग कहते हैं कि अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए प्लेटफॉर्म बहुत ज़्यादा बढ़े हैं, यानी कि सोशल मीडिया का दौर आ गया है, इंटरनेट का दौर आ गया है, यहाँ पर आप कुछ भी प्रकाशित कर सकते हैं, लेकिन जिस तरह से आप बता रहे हैं कि जायज सूचनाओं को कम कर दिया जाता है, तो क्या आपको लगता है कि एक ऐसा माहौल में भी हम आ गए हैं जहां पर जो नाजायज सूचनाएं हैं उनको आगे बढ़ाने के लिए पैसा खूब ज्यादा लगाया जा रहा है और वही मीडिया में छाई हुई हैं?
बिल्कुल, क्योंकि ऐसे कंपनियां हैं, ऐसे आप जानते हैं कैम्ब्रिज एनालिटिका का नाम आपने सुना होगा, हमारे दर्शकों ने भी सुना होगा, वो बंद हो चुका है। लेकिन जो ट्रंप का कैंपेन था और ब्रेक्सिट कैंपेन, इसमें कैम्ब्रिज एनालिटिका मिस इन्फॉर्मेशन कैंपेन बहुत स्ट्रांग था। और कैम्ब्रिज एनालिटिका का जो विसल ब्लोअर ने जो अंदर से निकाल के दिया, उससे साफ है कि कैम्ब्रिज एनालिटिका जानबूझ के झूठ फैला रही थी या जानबूझ के एक तरीके का चीज़ फैला रही थी, और उनके पास बहुत सारा पैसा था, बहुत सारा पैसा था। आप देखिए कि आज के डेट पे आप इंटरनेट पे जाएंगे तो आपको झूठे मीम, झूठे फॉरवर्ड, ये सब बहुत आसानी से मिल जाएंगे। आपको व्हाट्सएप पे बहुत आसानी से मिल जाएंगे। एडिटेड, थोड़ा बहुत छोटा मोटा एडिट करके घूम रहा है, कोई कर रहा है ना ये। हाँ, आप जानते हैं, आप एक, एक वीडियो मीडियम में काम करते हैं, इसमें टाइम लगता है। एक अच्छा खासा मीम बनाने में टाइम लगता है, उतना आसान नहीं है, ठीक है, सोचना पड़ता है। इन लोगों को पैसे मिलते हैं इन चीज़ों चीज़ें करने के लिए, एक बहुत बड़ा बिजनेस है। दूसरे तरफ एक और चीज़ है कि जो विजुअल मीडियम है, या आजकल जितना हम सोशल मीडिया की बात कर रहे हैं और आप कह रहे हैं कि अभिव्यक्ति की आज़ादी के लिए बहुत सारे प्लेटफॉर्म बढ़ गए हैं, मैं बिल्कुल उल्टा मानता हूं इसको। मैं मानता हूं कि हमारा आज जो उपभोक्ता है वो आज़ादी क्या है अभिव्यक्ति की उसको जानता ही नहीं है, उसके पास टाइम नहीं है, वो सोचने टाइम देने के लिए भी तैयार नहीं है। पहले फेसबुक आया था, आज फेसबुक से लोग बोर हो चुके हैं। लोग इंस्टाग्राम पे जाते हैं क्योंकि इंस्टाग्राम पे बहुत जल्दी आप स्क्रॉल करके एक के बाद एक, एक के बाद एक पोस्ट वीडियो देख सकते हैं, है ना। और कल और कुछ आएगा। टिकटॉक आप जानते थे हमारे देश में बंद होने से पहले कितने लोग टिकटॉक पे, एक रेज था टिकटॉक का, वो अब इंस्टाग्राम पे शुरू हो गया, यूट्यूब शॉर्ट्स पे आ गया है। इसमें जो आप तक पहुंचता है उसी को आप सही मानते हैं, और जितना ये बॉम्बार्डमेंट आप पे होगा उतना ज़्यादा आपके सोचने का जो तरीका है उसको आप उसी तरीके से आपका बदल जाएगा। अजय, मैं आपसे सवाल पूछ रहा हूं एक कि अगर अगर सुबह आप उठ के जब आप आप क्या करते हैं, आप न्यूज़पेपर उठाते हैं या आप इंटर आप अपने फ़ोन पे जाके कोई ऐप से देखते हैं आज क्या हुआ, या आप ट्विटर पे latest news देखते हैं, ये सब करते हैं ना आप?
हाँ हाँ। हाँ। हाँ, बदल चुके हैं आदतें। हाँ।
हाँ, तो आप न्यूज़पेपर उठाते हैं, आप सुबह जब उठते हैं आपका मेंटल एटीट्यूड होता है कि अभी काम पे जाना है, हम्म, अभी चुस्ती लानी है, एनर्जी लानी है।
बिल्कुल।
आप चाय पीते हैं चुस्ती के लिए, है ना। रात को आप सोचते हैं यार चाय पी लूंगा या कॉफ़ी पी लूंगा तो सो नहीं पाऊंगा। रात को ज़्यादातर लोग जब थक के घर आते हैं तब वो नहा धो के खाना खाते वक्त वो चाहते थोड़ा सा कुछ दिमाग खपाना ना पड़े। और हमारे देश में कुछ कुछ स्टेट में सबसे ज़्यादा आपके स्टेट में, आप शायद बिहार से अजय, मैं सही कह रहा हूँ?
हाँ हाँ बिहार से।
बिल्कुल, आपके स्टेट में बहुत ज़्यादा है कि लोग चर्चा बहुत करना चाहते हैं। मेरे स्टेट में, मैं मतलब मेरे मम्मी पापा जिस स्टेट से हैं, पश्चिम बंगाल, उसमें आप जानते हैं अड्डा बोल के एक चीज़ होती है, मतलब लोग किसी चीज़ पे बातें करते हैं, गप्याते हैं।
हम्म
हाँ, तो न्यूज़ वही हो गया है, क्योंकि कोई भी रात के नौ बजे बैठ के सर नहीं अपना खपाना चाहता कि ये कितना, ये अच्छा, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है। वो एंटरटेनमेंट चाहते हैं। और न्यूज़ हमारे देश में सिर्फ नहीं, दुनिया भर में एक मेल चीज़ है, क्योंकि हमारे पेट्रियार्की जिसको कहते हैं, मैं हिंदी शब्द नहीं जानता हूँ, आप इसको कह सकते हैं पेट्री पितृसत्ता, उसके जो एक एनवायरनमेंट होता है, उसका जो इकोसिस्टम होता है, उसमें मर्द लोगों को कहा जाता है कि उनको दिमाग चर्चा करनी, उनका नॉलेज होना चाहिए।
हम्म पितृसत्ता।
किसी जगह पे डिनर पे जाके, पार्टी पे जाके उनको बोलना है कि उन, उ, अगर कोई पूछे ये यूक्रेन में तो बहुत बुरा हो रहा है, तो वो भी दो शब्द कहे, ये ज़रूरी होता है मर्द के लिए, ठीक है। तो वो ये सब टीवी से उठाते हैं। तो जब टीवी में डिबेट होता है, कहीं पे व्हाट्सएप पे कुछ आता है, व्हाट्सएप वो बोलते हैं, उसी को वो अपना बोल के कल बोल देते हैं। तो आप देखिए कि ये जो चीज़ है, इससे अपनी सोच, किताबें पढ़ना, सोचना, ये सब खत्म हो चुका है। जिसको नोम चॉम्स्की ने, मुझे लगता है 1980 की किताब है, तो आप सोच लीजिए कितनी पुरानी किताब है, आप शायद पैदा भी नहीं हुए होंगे उस टाइम की किताब है मैन्युफैक्चरिंग ऑफ कॉन्सेंट। तो वो कह रहे हैं कि यूएस में मीडिया सारा जो, और मीडिया एक ब्रॉड एरिया जो पब्लिक कल्चर है, उसने एक, एक तरीके की सोच को बदल दिया है, मैन्युफैक्चर कर दिया है। अब उसी तरह लोग सोचते हैं। आज आप किसी को बोलिए कि सोशलिज्म, वो बोलता है यार सोशलिज्म बेकार है, सुनने को तैयार नहीं है। आप किसी को पब्लिक सेक्टर बोलेंगे तो वो बोलेगा अरे पब्लिक सेक्टर मैं आपको बताता हूँ, वो तो आ, आ, क्या बोलते हैं अपना एलॉन मस्क एसबीआई खरीदने गया था और उन्होंने बोला कल आना। ये क्या है? एक चीज जो है, ये, ये जो सोच है, ये सोच हमारे दिमाग में बैठ गया है। इसलिए अभिव्यक्ति की आज़ादी सब गायब है। ये एक कौन एक तरीके की सोच मैन्युफैक्चर कर दी गई है हमारे देश में, पूरे दुनिया में। इसलिए जब रश, रशिया के बारे में सोचते हैं, हम बोलते हैं पुतिन बड़ा बाप रे बाप, बहुत खराब आदमी है। हाँ होगा, ठीक है, लेकिन बाइडेन कोई दूध का धुला नहीं हुआ, यूएस कोई दूध का धुला नहीं हुआ। लेकिन आप कोई भी न्यूज़ ऑर्गेनाइजेशन में इसका न्यूज़ पढ़ेंगे तो आपको लगेगा दुनिया भर में कि एक गुड वर्सेस इविल की लड़ाई हो रही है। और ये जो जेलेंस्की हैं, वो तो विलोदिमिर, वो तो बहुत ही अच्छे आदमी है, देखिए वो तो कॉमेडियन है। अरे वहाँ पे जो नाजी लोग उनके साथ आसपास घूम रहे हैं, उसके बारे में कोई चर्चा नहीं होती। मारियोपोल की बात हो रही है, वहाँ पे एक फैक्ट्री में, स्टील फैक्ट्री में लोग वो है, और रशिया, वो तो रशियन स्पीकिंग एरिया में था जिसको उन्होंने ले लिया है वापस।
है ना? तो मैं कह रहा हूँ कि ये जो बातें हैं ये आपको कहाँ पे मिलेगा, कैसे मिलेगा, ये चर्चे में नहीं आएगा। और कोई भी जो डिफिकल्ट चीज़ होता है वो, वो उसको एंटरटेनमेंट में बदलना उतना आसान नहीं होता है अजय, है ना?
शायद यही वजह है कि शायद यही वजह है कि हमारा जो आज का समय ध्रुवीकरण में बदलता जा रहा है।
उसको
लोग मनपसंद तथ्य चाहते हैं, मनपसंद किताब, मनपसंद राय।
हाँ।
तो आगे बढ़ते हैं तो बहुत सारे लोग जो आम लोग होते हैं, आम नागरिक होते हैं, उनका सवाल होता है कि हमारे सरोकार के मुद्दे मीडिया नहीं उठाती है। हमारी महंगाई, हमारी बेरोजगारी, हमारे घर में खाना नहीं मिल रहा है, बच्चे पढ़ने नहीं जा रहे हैं, और बहुत सारी ऐसी बातें दिखाती हैं जिनका उनकी जिंदगी से कोई जुड़ाव नहीं। ये आखिरकार
तो वो देखते क्यों नहीं है? <laughs> वो वो देख के दिखा दे ना, वो पढ़ के दिखा दे अपने सरोकार से जुड़ी हुई चीजें। मैं बोल रहा हूं कि मैं पिछले हफ्ते मैंने शो किया था एम्प्लॉयमेंट में, आपने भी इंटरव्यू किया था और मैंने आ, कह दिया था कि ये शो नहीं चलेगा।
बिल्कुल, हाँ, बिल्कुल,
आपको याद होगा मैंने कहा था ये नहीं चलेगा, कोई देखने वाला नहीं है। लोगों से जुड़ी चीजें आप उठाए, वो खुद ही नहीं देखते हैं। यही तो मैं बोल रहा हूं कि लोग बोलते हैं कि देखिए इस पे कुछ नहीं हो रहा, मीडिया तो बहुत बेकार है, जाके वही टीवी चैनल ऑन करते हैं, वही रिपब्लिक भारत, वही टीवी नाइन, वही जी,
लेकिन आदत नहीं बदलते।
क्योंकि कौन देखेगा, वो बोरिंग चीज है। रात को जब वो आराम करना चाहते हैं या फोन पे काम से कोई ए, ए, एक सेल्स की दुकान, एक कार सेल्समैन बैठा हुआ है, गाड़ी बेचता है पूरे दिन, उसको जब ब्रेक आता है वो क्या अनएम्प्लॉयमेंट भी देखेगा? वो देखेगा ना कि पुतिन ने डाल दिया पचास हजार किलो का बम। तो ये जो चीज है, लोग फ्री टाइम में हर वक्त एंटरटेनिंग चीज ढूंढ रहे हैं और बहुत सारी चीजें हैं जिसको एंटरटेनिंग करना बहुत मुश्किल है। आप और हम भी कर सकते हैं, लेकिन इसमें खर्चा है, टाइम की जरूरत है, इसमें एडिटिंग की जरूरत है। एडिटिंग का खर्चा वो किसके पास है? वो उन्हीं के पास है जो झूठ फैला सकते हैं, वो उन्हीं के पास है जो सत्ताधारी है।
आपकी बातों से बहुत ही अंधेरा नजर आ रहा है और ठीक बात, जायज बातें भी हैं, लेकिन फिर भी अंतिम सवाल वही कि कहीं भी आपको इस दुनिया में जो पैसे पे चल रही है, प्रचार के दम पे राजनीति चल रही है, पूरा उसका विमर्श चल रहा है, कहीं भी ऐसा कुछ दिखता है या कुछ ऐसा उपक्रम दिखता है या कुछ ऐसा विचार दिखता है कि कहीं भी ये जो जर्नलिज्म की दुनिया है उसमें रोशनी की किरण दिखाई दे, कुछ इस तरह की बातचीत है?
नहीं, मुझे नहीं दिखता, क्योंकि आप देखिए कि जर्नलिस्ट बहुत, जब एक जर्नलिस्ट अपना करियर को साइड पे रख के जर्नलिज्म करता है, हाँ, उसको बहुत सारा प्रमोशन, पैसा, सैलरी इसको सैक्रिफाइस करना पड़ता है, क्योंकि वो ऐसे जगह पे काम कर रहा है जहां पे वो पूरी तरह से सैक्रि पैसे उसको नहीं मिल सकते। लेकिन उसके बाद थोड़े दिनों बाद माँ बाप कहते कि बेटा शादी कर ले या बेटी कब तक करेगी ये, कभी तो सेटल होना पड़ेगा। तब वो सोचते या शादी हो जाती है, बच्चा हो जाता है, तब उनको सोचना पड़ता है कि इससे तो नहीं चलेगा। बहुत दुख के साथ उनको छोड़ना पड़ता है और जाना पड़ता है जहां पे पैसा है, ठीक है। पैसा जब तक कंज्यूमरिज्म, जब तक आपके आसपास लोग ज़्यादा कमा के दूसरे काम से, तो 100 में से 99 लोग उसको ज़्यादा दिन तक छोड़ नहीं सकते, क्योंकि आपके माँ का तबीयत खराब हो गया, आपको पैसे चाहिए इलाज के लिए, क्या करेंगे आप, कितने दिन तक आप रुके रहेंगे? तो इसलिए मैं कहता हूं कि जो लोकल लेवल पे जर्नलिज्म होता है कुछ दिनों तक होता है, एक आ, सोचता है कि मैं अभी नौकरी नहीं है, मैं ये यूट्यूब चैनल खोल लेता हूँ और अच्छा अच्छा काम करते हैं उससे, ठीक है, लेकिन उसका रीच कम होता है, उसका प्रोडक्शन क्वालिटी ख़राब होता है, और उसमें जर्नलिज्म एक एडिटोरियल चीज़ है, इसमें एडिटोरियल सीरियसनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। तो मैं कहता हूँ कि इसलिए आ, मुझे कोई होप इस वक्त नहीं लग रहा है। और वो अभी आप देखिए कि हो सकता है कि कुछ दिनों, कुछ सालों बाद एक सत्ता में बदलाव आए, लेकिन वो भी है जो आएंगे वो उसी तरीके से करेंगे, क्योंकि सत्ता एक राजनीतिक सत्ता है और दूसरा है पूंजी की सत्ता, वेल्थ और इनकम की सत्ता, वो बदल नहीं रही है जल्द में किसी टाइम पे। तो ये चीज़ मेरा मानना है, हम सेटल हो जाएंगे लेकिन बदलेगा नहीं। दुख की बात है कि ये मैं कह रहा हूँ, अंधेरा है, लेकिन यही मेरा मानना है, तो मैं झूठ नहीं बोलूँगा। <laughs>
पैसे से चलने वाली दुनिया में पत्रकारिता अंधकार में ही है। शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। शुक्रिया, आप देखते रहिए NewsClick.